नमस्कार, सत श्री अकाल, सभी दोस्तों का स्वागत है। जब किसी ज़िंदगी के अंदर सुख आता है तो हम लोग खुश होते हैं, जब दुख आता है तो हम लोग दुखी होते हैं। आज की डेट में जो बच्चों ने विदेशों में पढ़ने जाना है, अगर उनको वीज़ा मिल जाता है तो बहुत खुशी होती है पूरे माहौल में, पूरे परिवार के सारे सदस्य खुश हो जाते हैं। यदि किसी का वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाए तो पूरे परिवार में सन्नाटा छा जाता है, निराशा आ जाती है, एक मातम जैसा माहौल बन जाता है जब किसी का वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। आज हम बात करेंगे कनाडा जाने वाले स्टूडेंट्स जिनके वीज़ा नामंजूर हो चुके हैं, वो कैसे इस मुसीबत की घड़ी में हौसला रख सकते हैं, कैसे वो दोबारा अप्लाई करके वीज़ा ले सकते हैं, क्या उनसे गलतियां हुई हैं, कैनेडियन एम्बेसी किन किन कारणों से वीज़ा रिफ्यूज़ करती है आपका, आपकी रिफ्यूज़ल लेटर के बीच में क्या लिखा आता है, यदि आपका एक बार वीज़ा नामंजूर हो गया है तो इसको दोबारा कैसे अप्लाई किया जाए, आपको वीज़ा ना देने के पीछे क्या-क्या कारण थे। आज इन सभी कारणों को अच्छे तरीके से आपको बताने की कोशिश करूंगा। मेरा नाम Vinay Hari है, हम चंडीगढ़ सतारह सेक्टर में हमारा ऑफिस है, जहां से हम स्टूडेंट वीज़ा की गाइडेंस देते हैं। यदि आपके बच्चे का केनेडा का वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है और आप इसको दोबारा अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत लाभदायक होगा। अगर आप अपने बच्चे को विदेश भेजना चाहते हैं, आपको डर है कि आपके बच्चे के पढ़ाई में नंबर कम है, आपके बच्चे के आइल्स में बैंड कम है, किसी भी तरह की कोई आपको समस्या नज़र आती है, आपको लगता है इन कारणों की वजह से आपके बच्चे का वीज़ा रिफ्यूज़ हो सकता है, ये वीडियो अच्छे से देखिए, आपको आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। मैं शुरुआत करूंगा उन बच्चों से जिन्हों के हाल ही में वीज़े रिफ्यूज़ हुए हैं। आपने Study Visa की एप्लीकेशन डाली थी, आपको एक लेटर मिल गया है एम्बेसी की तरफ से जिसमें लिखा गया है कि हमें नहीं लगता कि आप पढ़ाई के बाद कनाडा वापस से वापस आएंगे, इसलिए आपका वीज़ा नामंजूर किया जाता है। मैं आज आपको डिटेल में समझाऊंगा क्या-क्या रीज़न होते हैं वीज़ा नामंजूर जब होता है, एम्बेसी किन शर्तों पे, किन कानूनी एक्ट के अंदर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ करती है। एक ऑफिसर जो आपकी फाइल असेस कर रहा है उसके पास कुछ एक अधिकार दिए गए होते हैं, जिन अधिकारों के बेस पे वो आपको वीज़ा देता है आपका वीज़ा मंजूर होता है या ना मंजूर कर दिया जाता है। जब आपका वीज़ा रिफ्यूज़ होता है तो two one six oblique one section के अंदर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ किया जाता है। 216 एक भाग के अंदर आपका वीज़ा रिफ्यूज़ किया जाता है। इसमें ऑफिसर लिखता है कि हमें नहीं लगता कि आप कनाडा में अपनी पढ़ाई जो करने जा रहे हैं वो पढ़ाई करने के बाद वापस आएंगे, इसलिए आपका वीज़ा आवेदन नामंजूर किया जा रहा है। आप एक स्टूडेंट हैं, विद्यार्थी हैं, आप एक विद्यार्थी के माँ बाप हैं, या आपके किसी भाई बहन का वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है, या किसी दोस्त मित्र का वीज़ा रिफ्यूज़ हो चुका है, आप बहुत चिंता में हैं, क्या होगा आगे। एक सपना संजोए हुए होता है स्टूडेंट। आज ज़्यादातर विद्यार्थी विदेशों की धरती पे जाके रहना चाहते हैं, बच्चे विदेश में पढ़ना चाहते हैं, बच्चे विदेश में काम करना चाहते हैं, अपना उज्जवल भविष्य विदेशों में बनाना चाहते हैं। आज समाज के अंदर विदेश में पढ़ने वाले बच्चे को ज़्यादा इज्जत मिलती है, उसके परिवार का ज़्यादा रुतबा माना जाता है। आज लोग सरकारी नौकरी को भी पहल ना देते हुए विदेश जाने को पहले पहल देते हैं। क्या रीज़न है? सबको पता है कि कनाडा के अंदर जाने वाले बच्चे को परमानेंट रेजिडेंसी बहुत आसानी से मिल जाती है। मात्र दो तीन साल पढ़ के बच्चा नागरिकता हासिल कर लेता है। जब आपके पास पश्चिम देशों की नागरिकता होती है, उसके बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। आज हमारी कंट्री के अंदर आबादी बहुत ज़्यादा है। आबादी ज़्यादा होने के कारण सरकार के पास इतनी सुविधाएं नहीं है कि हर एक व्यक्ति को एक समान नौकरी दे पाए। आज सरकार हमें एक अच्छा वातावरण दे रही है। आज की डेट में अगर आप अपना भविष्य बनाना चाहते हैं तो विदेश में पढ़ने का रास्ता सबसे पहले आता है। दो चार पाँच लाख रुपया लगा के आप विदेश की धरती पे पढ़ने जाते हैं। कुछ लोग कनाडा जाते हैं, कुछ लोग अमेरिका जाते हैं, बच्चे इंग्लैंड में भी जाते हैं, कुछ लोग ऑस्ट्रेलिया में भी जाते हैं, बहुत सारे बच्चे यूरोप में भी जाते हैं। कुल मिला के 25 से 30 ऐसे देश हैं जिन देशों में हमारे भारतीय स्टूडेंट पढ़ने के लिए जाते हैं। आज सबसे ज़्यादा रुझान कनाडा का है और कनाडा में जब कोई बच्चा वीज़ा अप्लाई करता है या उसका वीज़ा लगता है या रिफ्यूज़ हो जाता है। आपके बच्चे का वीज़ा रिफ्यूज़ हुआ है, उसकी रिफ्यूज़ल लेटर पकड़िए, उसकी रिफ्यूज़ल लेटर पे सबसे पहला पॉइंट पढ़िए।
सबसे पहले पॉइंट पे वीजा ऑफिसर क्या लिख रहा है कि proposed studies are not reasonable. आपने जो कोर्स लिया है कनाडा में पढ़ने के लिए, ये कोर्स आपकी पढ़ाई के साथ मेल नहीं खाता। याद रखिए, आपने कनाडा में जो कोर्स पढ़ने के लिए लिया है वो आपकी पिछली पढ़ाई के साथ मेल खाता होना चाहिए। अगर आपने बारहवीं के अंदर आर्ट्स के सब्जेक्ट लिए हैं तो आपको कनाडा में भी आर्ट्स की पढ़ाई पढ़नी चाहिए। अगर बारहवीं में आपने हिसाब नहीं लिया हुआ, मैथमेटिक्स एज ए सब्जेक्ट आपके पास नहीं है, तो आप कनाडा के अंदर इंजीनियरिंग के कोर्स में वीज़ा नहीं ले पाएंगे। जब भी आप वीज़ा अप्लाई करते हैं, वीज़ा ऑफिसर सबसे पहले ये देखता है क्या आपने जिस कोर्स में अप्लाई किया है इस कोर्स का आपकी पिछली पढ़ाई के साथ कोई मेल है। ऐसा तो नहीं कि आप कनाडा जाने के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आपका मन कनाडा में जाके वहां पे काम करना तो नहीं है। एक वीज़ा ऑफिसर जो आपकी फाइल को असेस करता है, उसने सबसे पहले ये जांचना होता है क्या आप एक बोनाफाइड स्टूडेंट हैं, क्या ये पे आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं। कैसे पता चलता है कि आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं या नहीं है? यदि आपने कोर्स अपनी पिछली पढ़ाई के अनुसार नहीं लिया तो आपको एक जेन्युइन स्टूडेंट नहीं माना जाता। आपको वीज़ा नामंजूर किया जाता है ये लिख के कि आपकी जो प्रपोज्ड स्टडी थी वो आपकी पढ़ाई के साथ मेल नहीं खाती। यदि आपका वीज़ा रिफ्यूज हुआ है, आप अच्छे से डिटेल में देखिए, एम्बेसी ने इस पॉइंट को बड़ा हाईलाइट करके आपको लिखा हुआ है कि आपने जो पढ़ाई पढ़ी हुई है, आप जो कनाडा में पढ़ाई पढ़ने जा रहे हैं उसके साथ वो पढ़ाई मेल नहीं खाती, इसलिए हमें नहीं लगता कि आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं और आप पढ़ाई के बाद वापस आएंगे, इसलिए आपका वीज़ा नामंजूर कर दिया जाता है। दूसरा पॉइंट जो आपको रिफ्यूजल लेटर में देखने को मिलेगा वो होता है मिसिंग मार्कशीट। क्या होती है ये मिसिंग मार्कशीट? जो आपका दसवीं बारहवीं का सर्टिफिकेट है, जो आपने डिप्लोमा के सर्टिफिकेट है, जो आपने अंग्रेजी का आइल्स का सर्टिफिकेट है, जितने भी दस्तावेज आपको फाइल में लगाने होते हैं, अगर किसी डॉक्यूमेंट को आप नहीं लगाते या वो डॉक्यूमेंट एम्बेसी को आपकी फाइल में नहीं मिलता तो आपका वीज़ा मिसिंग मार्कशीट के बेस पे रिफ्यूज़ कर दिया गया होता है।
मान लीजिए आपने एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर लिखा है कि आपने एक कंप्यूटर सेंटर से कंप्यूटर का डिप्लोमा करा है। आपकी एप्लीकेशन फॉर्म में लिखा गया है कि आपने बारहवीं के बाद आईटीआई का एक कोर्स किया हुआ है। आपने एप्लीकेशन में तो लिख दिया, जहाँ फॉर्म भरा था फॉर्म में आपने भर दिया, बट जब आपको अपलोड करने थे डॉक्यूमेंट, जब आपको फ़ाइल के अंदर डॉक्यूमेंट डालने थे, आपको डॉक्यूमेंट डालना भूल गए, इसलिए आपका वीज़ा मिसिंग मार्कशीट के कारण वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। उसमें उनको लगता है कि आपने ये डॉक्यूमेंट नहीं दिया, इसलिए आपकी प्रोसेसिंग नहीं हो पा रही, इसलिए वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। तीसरा रिफ्यूज़ल का रीज़न होता है एकेडमिक रिकॉर्ड। एकेडमिक रिकॉर्ड में आपके दसवीं बारहवीं में नंबर देखे जाते हैं। अब ऑफिसर देखना चाहता है कि क्या आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं, क्या आपने जो पढ़ाई अभी तक की है उस पढ़ाई में आप अव्वल रहे हो, क्या आप एक नालायक स्टूडेंट तो नहीं हो, आप एक ऐसे नालायक स्टूडेंट हो जो इंडिया में बड़ी मुश्किल से पास हो रहा है, आप कैसे कनाडा में जाके पढ़ लेंगे। एकेडमिक रिकॉर्ड के अंदर देखा जाता है कि आपने जो दस्तावेज दिए हैं अपनी पढ़ाई के, उन दस्तावेजों में आपके नंबर कितने हैं। ऐसे तो नहीं आपने बारहवीं और दसवीं के बीच में दो साल का गैप डाला हुआ है। दसवीं के बाद जो बारहवीं होती है वो दो साल में होती है, आपने बारहवीं चार साल या पाँच साल में तो नहीं करी हुई। इससे ऑफिसर को शक पड़ता है कि क्या आप फेल तो नहीं हो गए थे दो बार। बहुत सारे बच्चों की पढ़ाई के अंदर सप्लीज होती हैं, बहुत सारे बच्चों की कंपार्टमेंट्स होती हैं, बैकलॉग्स होती हैं। जब आपके एकेडमिक रिकॉर्ड वीक होता है तो आपका वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। कम नंबरों के कारण भी वीज़ा रिफ्यूज़ होता है। आप किसी ऐसे कोर्स में दाखिला ले लेते हैं जिसमें पढ़ाई की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा होती है, जैसे आपने नर्सिंग के कोर्स में दाखिला लेना है और आपके पास मैथमेटिक्स में नंबर कम है, वो आपको वीज़ा नहीं देंगे। आपने बिजनेस की स्टडी में अप्लाई कर दिया, आपके अकाउंट्स में नंबर कम है, नहीं आएगा वीज़ा। अगर आप एक नालायक विद्यार्थी हैं, बहुत कम चांस होते हैं कि आपको वीज़ा मिलेगा। अगर आपका कोर्स जो आपने चुनाव किया, अगर आपके कोर्स का चुनाव सही होता है तो आप वीज़े तक जरूर पहुंचते हैं। सो एकेडमिक रिकॉर्ड की वजह से भी बहुत सारे बच्चों के वीज़े रिफ्यूज होते हैं। अगला जो चौथा पॉइंट होता है, लेवल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट।
आपको अपनी फ़ाइल के अंदर सारे डॉक्यूमेंट लगाने पड़ते हैं कि आपका फ्यूचर किन चीज़ों पे बेस्ड है। आपको अपना इंटरेस्ट एस्टेब्लिश करना होता है कि आप ये पढ़ाई क्यों करना चाहते हैं कनाडा के अंदर। यहाँ पे वीज़ा ऑफिसर आपसे स्टेटमेंट ऑफ़ पर्पस की बात कर रहा होता है। स्टेटमेंट ऑफ़ पर्पस एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसमें आप एक वीज़ा ऑफिसर के नाम पे चिट्ठी लिखते हैं कि आप इस वीज़ा के हकदार क्यों हैं। आप अपनी फ़ाइल के अंदर एक एक पॉइंट क्लियर करते हैं कि आपने दसवीं, बारहवीं कहाँ से करी, कौन से स्कूल में करी, आपका जीवन में क्या लक्ष्य है, आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं, आप एक डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट बनना चाहते हैं, आपने इसके लिए कनाडा का चुनाव क्यों किया, आपने जिस कॉलेज यूनिवर्सिटी में अप्लाई किया इसी में क्यों अप्लाई किया, आपने जो कोर्स लिया आप ये कोर्स क्यों ले रहे हैं और ये कोर्स करने के बाद आपको क्या फायदा होगा, और आप ये पढ़ाई कनाडा में क्यों पढ़ रहे हैं, आप ये पढ़ाई इंडिया में भी तो पढ़ सकते हैं। स्टेटमेंट ऑफ पर्पस एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर वीज़ा बेस्ड होता है। देखने में आ रहा है कि आज लोगों ने जब केस अप्लाई करना होता है तो एजेंट ही उनकी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस बना देता है। याद रखिए, आज एम्बेसी की तरफ से बच्चों के इंटरव्यू भी लिए जा रहे हैं। एक ऑफिसर आपको फोन पे कभी भी पूछ सकता है कि आपने फाइल के अंदर क्या डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं। यदि आपने अपनी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस खुद नहीं बनाई तो बहुत कम चांस है आपको वीजा मिलेगा। ये एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है जिसके ऊपर वीजा बेस्ड है। जब आप मेरे सामने आ रहे हैं या जब आप कोई आपके सामने बैठ के अपने बारे में आपको समझा रहा है, कई बार हम उसी को भी नहीं समझ पाते। तो यहां तो सिर्फ आपकी फाइल जा रही है एम्बेसी के अंदर। आपकी फाइल आपकी फाइल के अंदर जो डॉक्यूमेंट लगे हुए हैं उसको रिप्रेजेंट करती है आपकी स्टेटमेंट ऑफ पर्पस। आप स्टेटमेंट ऑफ पर्पस चार पेज की लेटर के अंदर लिखते हैं कि आप इस वीजा के हकदार क्यों हैं, क्यों आपको वीजा दिया जाए, आपके माँ माता पिता क्या काम करते हैं, आपकी पढ़ाई की कोर्स की कितनी फीस है, आपका लिविंग एक्सपेंस कितना होगा। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप पढ़ाई के साथ जो काम कर रहे हैं उसी पैसे से आप फीस भरेंगे। क्या आपके माँ बाप के पास इतने पैसे हैं कि वो आपकी अगले साल की फीस पे कर पाएं? आपके माँ बाप कोई काम करते हैं, कहीं भी ऐसा तो नहीं कि वो भी आपके ऊपर डिपेंड करते हैं और आप कनाडा जा रहे हो कि आप अपनी फीस भी निकाल लोगे, अपने माता पिता का खर्च भी उठा लोगे।
याद रखिएगा, जितने भी वीजा रिफ्यूज होते हैं, निन्यानवे परसेंट वीजा रिफ्यूज होने का रीजन ये होता है कि आपकी स्टेटमेंट ऑफ पर्पज आपने खुद नहीं लिखी होती। एक वीजा ऑफिसर देखना चाहता है कि कितने एम्बिशियस हैं आप अपने करियर को लेके, आपके माता-पिता क्या आमदन है उनकी। आपको स्टेटमेंट ऑफ पर्पस में लिखना पड़ता है कि आपके नंबर कम क्यों हैं पढ़ाई में, आपके लाइफ में, आपकी एप्लीकेशन में जितनी भी कमियाँ हैं, आपको अकेली अकेली कमी को लिखना है वीजा ऑफिसर के सामने, छुपाना नहीं है। आपकी जिंदगी के अंदर जो हादसे हुए हैं, कैसे आप उन हादसों से बाहर निकले हो, आपकी लाइफ में कौन सा ऐसा दर्दनाक मंजर है जहाँ पे आप टूट गए थे, आपने कैसे हौसले से उस मंजर को पार किया। आज मैं आपसे पूछता हूँ, आपकी जिंदगी का कौन सा ऐसा इंसिडेंट है, आपके जीवन में कौन सी ऐसी घटना हुई है जिसने आपके अंदर एक बदलाव लेके आई है। हर एक इंसान की जिंदगी के अंदर हर रोज कुछ ना कुछ अच्छा या बुरा हुआ होता है। यहाँ पे आपके पास सबसे जो बुरी चीज है, जो सबसे दुखदाई चीज आपके साथ हुई है, जो भी आपके साथ कुछ बुरा हुआ है, आपको लगता है कि इस वजह से मेरा वीजा रिफ्यूज हो सकता है, उस पॉइंट को सबसे पहले लिखिए। बताइए ऑफिसर को कि मेरे अंदर ये प्रॉब्लम थी, मैं बारहवीं में फेल हो गया था, उसके बाद मैंने दोबारा पढ़ाई करी और मैं नब्बे परसेंट नंबरों से पास हुआ। जब आप अपनी जो योग्यता है वही बताई जा रहे हो, तो वो तो हर कोई इंसान अपने बारे में अच्छा ही लिखेगा। आपकी अच्छाइयों के लिए नहीं एसओपी बनाई गई, आपकी बुराइयाँ भी उसमें नजर आनी चाहिए। आपको लिखना है कि जब आप फेल हो गए थे, किसने आपको मोटिवेट करा, क्या हुआ आपके साथ ऐसा जिससे आप दोबारा पढ़ के नब्बे परसेंट नंबर ले गए। हर एक इंसान की लाइफ में एक घटना होती है। अगर ऐसी कोई घटना आपके साथ घटी है, उसको स्ट्रेंथ बनाइए अपनी, उसको कमजोरी मत समझिए। याद रखिए, हमारी जिंदगी में जो भी सबसे बुरा हुआ होता है हमारे साथ, जब हम उस बुरे समय से निकलते हैं, हम बहुत शक्तिशाली बन के निकलते हैं। आज आपके साथ बहुत बुरा हुआ है, क्या बुरा हुआ है? आपका वीजा रिफ्यूज हो गया। ये टाइम रोने का नहीं है, निराश होने का नहीं है, ये टाइम सोचने का है, पढ़ने का है, एनालाइज करने का है, जांचने का है, कहाँ कमी रह गई मेरे अंदर जो मेरा वीजा रिफ्यूज हो गया। अच्छे नंबरों से पास हो लिए, आइल्स का टेस्ट दे लिया, माता पिता ने पैसे भी शो कर दिए, सब कुछ तो अच्छा था, फिर भी वीजा रिफ्यूज हो गया।
क्यों होता है वीजा रिफ्यूज भैया? तुम अपने कागज नहीं बता पा रहे एम्बेसी को। किसी को तुम्हारे कागज देख के सपना थोड़ी आएगा कि तुम कैसे आदमी हो। तुम्हें अपने बारे में स्टेटमेंट ऑफ पर्पस में लिखना पड़ेगा। अगर ये एक डॉक्यूमेंट वीक है, भूल जाओ, तुम्हें नहीं वीजा मिलने वाला कभी भी। जो आदमी ढंग से अपने बारे में दो चार पेज नहीं लिख सकता, उसको कनाडा जाने का कोई अधिकार नहीं है। माफी चाहूंगा मैं आपसे, मैं आपसे रूड नहीं हो रहा, मैं ऐसा फील कर रहा हूं कि आप मेरे सामने बैठे हुए हैं। आप एक ऐसे स्टूडेंट है जिसका वीजा रिफ्यूज हो चुका है, जो रो रहा है, जो निराश है, जो डिप्रेशन में जा रहा है। क्या हो गया भैया, उठो, सब कुछ है अभी भी लाइफ के अंदर। तू देख भाई, तूने गलती कहां पे करी? स्टेटमेंट ऑफ पर्पस तूने खुद बनाया नहीं, डॉक्यूमेंट तुमने ढंग से फाइल में लगाया नहीं, अब तुम गलती निकालोगे एजेंट की। एजेंट की कोई गलती नहीं है भाई साहब, गलती आपकी है। वीजा आपका रिफ्यूज हुआ है, कनाडा जाने वाले जहाज में आपने बैठना था, इसलिए रोने से कुछ नहीं होगा। उठो, इसको दोबारा अप्लाई करो। जो मैं बता रहा हूं इन सारे पॉइंट्स को क्लियर करके फाइल में लिखो, वीजे की जिम्मेदारी मैं लूंगा। मुझे बताना तुम्हारे अंदर क्या कमी रह गई थी। फिर अपनी सारी कमियों को पूरा करके दोबारा अप्लाई करो, उनको वीजा देना पड़ेगा तुम्हें, अनलेस अनटिल तुमने कोई नकली कागज ना लगाया हो। अभी भी मायूस हो, नहीं समझ लगती, फोन करो मुझे, इस नंबर पे फोन करके मेरे साथ अपॉइंटमेंट रखो, मैं बताऊंगा तुम्हें कैसे कामयाब हो चुके हो, कैसे इस प्रॉब्लम से बाहर निकल सकते हो। दस हजार से ज्यादा लोगों को हम भेज चुके हैं, अब मैं उस बंदे को भेजता हूं जो नहीं जा पाता। पता नहीं तुम्हारे जैसे कितने लोग आज तक हमारे पास आए जो नामुराद होके आए थे कि सर हमारा तो वीजा रिफ्यूज हो गया जी। ओ भैया अभी तो जिंदगी की शुरुआत हो रही है, तुमने अभी से हथियार फेंक दिए। जीवी तो अभी भी कोई टांग नहीं टूट गई तुम्हारी। हाँ दो चार छह महीने खराब हुए हैं, कोई बात नहीं, संभाल लेंगे इसको। इतनी चोट लगने के बाद भी अगर तो सुधर गए ना, जिंदगी में कामयाब हो जाओगे। माफी चाहूंगा अगर मैं कुछ गलत बोल गया हूं। अगला पॉइंट होता है लैंग्वेज एबिलिटीज। आपको लैंग्वेज एबिलिटी के बिहाफ पे वीजा रिफ्यूज किया जाता है। ये क्यों? क्योंकि जो आपने कोर्स लिया, लेट सपोज आपने बारहवीं करी हुई है और आपने डिप्लोमा में डाल दिया और आपके छह बैंड थे तो आपको वीजा मिल गया। अब आपने बैचलर डिग्री करी हुई है और आप मास्टर्स के लिए जा रहे हैं, आप पीजी डिप्लोमा के लिए जा रहे हैं और बैंड आपके अभी भी छह हैं, तो भैया जी जो बैंड चाहिए बैचलर के बाद पीजी कोर्स के लिए वो साढ़े छह बैंड चाहिए। जिस कोर्स में तुमने दाखिला लिया है, इस कोर्स की खुद की एक रिक्वायरमेंट है। कॉलेज की वेबसाइट पे, यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके देखो उस कोर्स की इंग्लिश रिक्वायरमेंट क्या है। जब किसी की इंग्लिश रिक्वायरमेंट ज़्यादा है और तुम कम पे अप्लाई कर रहे हो, तुम्हारा वीज़ा रिफ्यूज होगा। आज मान लेते हैं तुम्हारे आइल्स में बैंड कम है, कैसे ओवरकम करोगे? टॉफेल का पेपर दे दो, टॉफेल होम एडिशन का पेपर दे दो, घर बैठ के हो जाता है। डुओलिंगो टेस्ट का पेपर दे दो, पीटीई दे दो। बोलने वाले बोलेंगे डुओलिंगो नहीं चलता, टॉफेल होम एडिशन नहीं चलता, मैं कौन सा चला रहा हूं? मैं आपको ये थोड़ी कह रहा हूं कि करो आप डुओलिंगो के बेस पे ही फाइल लगा दो। तुम अपनी फाइल के अंदर लिखो कि भैया जी मेरे आइल्स में छह बैंड है, मेरे दो के अंदर साढ़े पांच है, मुझे लगता है कि मेरी अंग्रेजी वीक है, मुझे टाइम कम है, इसलिए मैं साथ में डुओलिंगो का टेस्ट लगा रहा हूं। मैंने डुओलिंगो का टेस्ट भी दिया हुआ है, मैं अपने स्कूल कॉलेज से लिखवा के दे रहा हूं टीचर से कि मैंने जो पढ़ाई पढ़ी है ये सारी इंग्लिश मीडियम में पढ़ी है। तुम अपने स्कूल कॉलेज में जाओ, अपने टीचर को बोलो कि वो तुम्हें लेटर पैड पे लिख के दे कि तुमने जो पढ़ाई करी है वो अंग्रेजी मीडियम में करी है। तुम अपनी एप्लीकेशन में लिखो कि हाँ ठीक है मेरे बैंड कम है बट मैं अंग्रेजी अच्छी बोल सकता हूं, पढ़ सकता हूं, तुम्हारे कनाडा के कॉलेज ने मुझे एक्सेप्ट करा है, मुझे लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस मिली है, इन्हीं कागजों पे मिली है। जहां से तुमने दसवीं बारहवीं करी है वो दसवीं बारहवीं वाला स्कूल कॉलेज लिख के दे रहा कि you are competent in English. तो भाई वीजा ऑफिसर को तुमने चार कागज दे दिए, तुमने स्कूल कॉलेज से लिखा के दे दिया, तुमने डुओलिंगो का भी दे दिया, तुमने पीटीई का भी दे दिया, आइल्स का भी दे दिया। अब चार चार टेस्ट लेके एक कॉलेज स्कूल के लिखे हुए से भी अगर वीजा ऑफिसर नहीं सेटिस्फाइड होता तो भैया फिर कभी भी नहीं होगा। तुम्हारे इंग्लिश एबिलिटी में तभी वीजा रिफ्यूज होता है जब तुम अपने आप को एक्सप्लेन नहीं करते। तुम्हारी स्टेटमेंट ऑफ पर्पज में एक कॉलम, एक पैराग्राफ इसी चीज का होना चाहिए कि why I am confident in English, कि भाई मेरी बारह साल की पढ़ाई है, जो बारहवीं तक पढ़ी हूं, सारी की सारी पढ़ाई तो मैंने अंग्रेजी मीडियम में पढ़ी है। ठीक है मेरे बैंड नहीं आ रहे, जब मैं बैंड देने गया था मेरे एक दो में कम आ गए हैं, मैं उस टाइम ठीक नहीं था। लैंग्वेज अबिलिटी पे जो वीजे रिफ्यूज होते हैं वो एडिशनल डॉक्यूमेंट डाल के लग जाते हैं। अगर एक बार तुम्हें वीजा रिफ्यूज कर दिया अंग्रेजी की वजह से, दूसरी बार कॉलेज कोर्स चेंज करो, ऑफिसर को बताओ कि पिछली बार तुमने मुझे लैंग्वेज एबिलिटी पे वीजा रिफ्यूज करा, मैंने अंग्रेजी पढ़ी है सारी जिंदगी लगा के, मैंने सारे सब्जेक्ट अंग्रेजी में पढ़े हैं, तुम्हारे जो टेस्ट हो रहा था दो दो घंटे का, उस टाइम मैंने नहीं बोला, इसका मतलब ये नहीं कि मुझे अंग्रेजी नहीं आती।
और जब मेरा स्कूल कॉलेज तुम्हें लिख के दे रहा है और मैंने डुओलिंगो का टेस्ट भी कर लिया, ऐसी तीन चार पांच मल्टीपल चीजें लेके तो चलोगे तो लैंग्वेज एबिलिटी वाली प्रॉब्लम से भी निकल जाओ। अगला पॉइंट आता है फाइनेंशियल एबिलिटी। हम लिख रहे हैं कि हमारा खेती बाड़ी का काम है और जमीन है हमारे पास दो एकड़, तो भैया जी दो एकड़ वाला बंदा कैसे अपने बच्चे को कनाडा में पढ़ा लेगा? आपके माँ बाप की आमदन दस से पंद्रह लाख रुपए होनी चाहिए। आप कनाडा जा रहे हैं पढ़ने के लिए, आप बांग्लादेश या नेपाल में नहीं जा रहे। कनाडा के अंदर एक साधारण बंदे को जीने के लिए पचास हजार से एक लाख रुपए चाहिए हर महीने। अगर तुम्हारे माँ बाप की आमदन यहाँ पे बीस हजार रुपया महीना है, भूल जाओ, ये वीजा नहीं मिलना तुम्हें। तुम्हारी फाइल के अंदर फाइनेंशियल एबिलिटी के डॉक्यूमेंट चाहिए। ऑफिसर देखेगा कि ये पैसे कहां से आएंगे इनकी पढ़ाई के। मान लिया तुम्हारे माँ बाप की आमदन कम है, भैया तुम्हें कोई रिश्तेदार भाई बहन स्पॉन्सर भी कर सकता है। तुम्हारी कोई बुआ है, चाचा है, कोई ताऊ है तुम्हारा, उससे एक एफिडेविट ले लो, उसकी जमीन के कागज लगा दो, उसकी इनकम टैक्स की रिटर्न लगा दो। जब तक आपकी फाइल के अंदर दस पंद्रह बीस लाख रुपए आमदन के प्रूफ नहीं लग रहे, कैसे जस्टिफाई करोगे यार तुम जेन्युइन स्टूडेंट हो? फाइनेंशियल एबिलिटी पे मरता है आदमी, क्योंकि इनकम टैक्स नहीं भरते हम लोग इंडिया में। रिटर्न होती है हमारी तीन लाख चार लाख रुपए की, बच्चा हम भेज रहे हैं कनाडा जहां साल की फीस ही आठ लाख रुपए है। आठ लाख रुपए आपकी साल की पढ़ाई की फीस है, माँ बाप की इनकम आपके चार लाख रुपए है, कैसे जस्टिफाई करोगे भाई तुम जेन्युइन स्टूडेंट हो? तुम्हें फाइल के अंदर डॉक्यूमेंट देने हैं कि तुम्हारी पढ़ाई का खर्चा कौन उठा रहा है। इन सारे डॉक्यूमेंट्स को समझो। तुम पड़ोसी के डॉक्यूमेंट लगा दो अगर कोई तुम्हारा अच्छा पड़ोसी तुम्हें सपोर्ट कर रहा है। जरूरी नहीं है जिनके पास पैसे होते हैं उन्हीं के बच्चे पढ़ने जाते हैं, बहुत सारे लोगों को आर्थिक मदद मिल जाती है। तुम्हें कोई बैंक ने लोन दिया है, तुम्हारा कोई रिश्तेदार भाई बहन है जो तुम्हें स्पॉन्सर कर रहा है, ऐसे डॉक्यूमेंट लगाओ फाइल के अंदर। जितनी मोटी किताब बनाओगे उतना अच्छा रहेगा, उतना ज्यादा चांस रहेंगे वीजा के। इसलिए फाइनेंशियल एबिलिटी के अंदर जो बच्चे रिफ्यूज हुए हैं, अपनी फाइल के अंदर मैक्सिमम एफर्ट डालो। यार एक ही बार आपने कनाडा का वीजा अप्लाई करना है, अगर अपनी फाइल ही ढंग से नहीं बना पा रहे तो क्या करोगे जिंदगी में?
अगर तुमने अपना पेट भरना है, अपने लिए अगर खाना नहीं बना सकते तो दुनिया के लिए तुम क्या करोगे यार? तुम्हें अपनी फ़ाइल बनानी है, आठ पेज का एप्लीकेशन फॉर्म है, चार पेज की एसओपी है भैया, बारह पेज ही तो लिखने हैं। तुम दस बारह पेज अपने ऊपर नहीं लिख पा रहे, जाना तुम कनाडा चाहते हो। मेरी बेनती है आप सब लोगों से, जो भी ये वीडियो देख रहे हैं, अगर आपका वीजा रिफ्यूज हो चुका है, आप इसको लेना चाहते हैं, ईमानदारी से सारे कागज लगाइए, ज्यादा से ज्यादा डॉक्यूमेंट दीजिए अपने गैप के, ताकि ऑफिसर को लगे कि आप एक जेन्युइन स्टूडेंट हैं। नहीं तो वो तो एक मिनट में लिख देंगे, भाई साहब हमें नहीं लगता कि तुम पढ़ाई के बाद वापस आओगे, ये लो उठाओ, 216 में तुम्हारी रिफ्यूजल होगी। देखिए, मैं कंसल्टेंट हूं, मैं हजारों बच्चों को भेज चुका हूं। बच्चे का वीजा उसका लगता है जो हमें डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करता है। ऐसे हम घर थोड़ी बना सकते हैं किसी के डॉक्यूमेंट। आइए हमारे साथ डिस्कस कीजिए आपकी क्या प्रॉब्लम है। जब तक मुझे बताएंगे नहीं, मैं कैसे आपको हल बताऊंगा। किसी डॉक्टर के पास जाते हैं ना, उसको समस्या बताते हैं कि मेरे सर में पेन है, मेरी छाती में दर्द हो रहा है, मेरे पैर सूज रहे हैं, तभी डॉक्टर सिम्टम देख के देखता ना आपको क्या बीमारी है। आप अपनी सारी फाइल लेके आइए मेरे पास, मुझे बताइए आपके अंदर कमी क्या है, क्या आपको लगता है कि क्यों वीजा नहीं लगा। अब मैं दो मिनट में थोड़ी पता लग जाएगा मुझे क्या क्यों वीजा आपका रिफ्यूज हुआ है। आपके साथ हुआ है, दो चार छह महीने खराब हुए हैं, दो चार लाख रुपए खराब हुआ है। इस समस्या से निकलना चाहते हैं, ये नीचे आपको एक नंबर नजर आ रहा होगा, इस नंबर पे कॉल करिए, मेरे साथ अपॉइंटमेंट बनाइए, मैं बताऊंगा आप जिंदगी में कैसे कामयाब हो सकते हो। अगला लास्ट पॉइंट है फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट एंड प्लान। तुम ये कोर्स करके क्या करोगे, तुम्हारे फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स क्या हैं, तुम्हारा क्या प्लान है अपनी जिंदगी को लेके, क्या लक्ष्य रखा है तुमने, तुम कनाडा क्यों जा रहे हो भैया, जिंदगी में क्या बनना चाहते हो, पढ़ाई तो यहां भी कर सकते थे, तुम्हारा फ्यूचर क्या है भाई साहब, what you are looking to become in your life. तुम डॉक्टर बनना चाहते थे, इंजीनियर हो, साइंटिस्ट हो, कौन सा कोर्स लिया तुमने, ये कोर्स क्यों लिया? पढ़ाई के लिए तो हमारी कंट्री बहुत अच्छी है, पढ़ाई के बाद तुम्हारे क्या प्लान है, वीजा ऑफिसर सुनना चाहता है। वो जानना चाहते हैं कि आप जो पंद्रह लाख बीस लाख रुपए पढ़ाई पे लगा रहे हैं, क्या इसकी वर्थ है? कहीं बीस लाख लगा के वापस तो नहीं आ जाओगे कल? आपका जीवन क्या है, आप क्या सोचते हैं, आप क्या बनेंगे आने वाले समय में?
ऑफिसर ये जानना चाहता है। निकालिए आपके अंदर जो आग लगी हुई है कनाडा जाने की, आप रो रहे हैं आज। आज आप निराश हैं, आज डिप्रेशन में चले गए आपके माँ बाप परेशान हैं कि हमारे बच्चे का तो वीजा रिफ्यूज हो गया, ये कुछ कर ना ले। ओ भैया, तुम्हारे अंदर जो आग है, इसको बाहर निकालो, कागज पे लिखो, तुम्हारे फ्यूचर प्लान क्या है। तुम कनाडा में क्यों जा रहे हो? कोई टैक्सी चलाने जा रहे हो या ट्रक पे चढ़ने के लिए जा रहे हो? कौन सा माँ बाप चाहता है कि उसका बच्चा कनाडा में जाके मजदूरी करे? कोई माँ बाप नहीं चाहता। तुम्हारे कुछ तो प्लान होंगे, उसको लिखो उसके अंदर कि मैं जी पहले दो साल पढ़ूंगा, उसके बाद मैं वहां पे नौकरी करूंगा, नौकरी करने के बाद मैं वहां से चार चीजें सीखूंगा, मैं अपने कंट्री वापस आके वही कारोबार खोलूंगा, मैं यहाँ पे अच्छी नौकरी ढूंढूंगा या मैं वहां पे कुछ करूंगा। जो भी तुम्हारे फ्यूचर प्लान है उसको लिखना पड़ेगा। उसको इतना अच्छे से लिखो कि पढ़ने वाले को भी मजा आ जाए कि यार हाँ, अब की बार फाइल ठीक आई है। सो, दोस्तों, ये मैंने आपको सारी चीजें बताई हैं जो मेरा तजर्बा है। मैं बोलने को कितना भी मेरे से बुलाते रहो, क्योंकि मुझे बोलना ही आता है भाई साहब, मेरा ये कारोबार है। मेरे से दो चार पांच दस बीस घंटे बुलवाना, मैं कंटिन्यूस बोल सकता हूं रिफ्यूजल पे। इतने लोगों के केस मैंने अपने हाथों से निकाले हुए हैं। तुम्हारे साथ हुआ है कुछ ऐसा? आओ हमारे साथ डिस्कस करो, जिम्मेदारी लेंगे तुम्हें तुम्हारे सपनों को पहुंचाने की। अगर इस वीडियो में मेरे से कुछ कम ज्यादा बोला गया हो, तुम्हें कुछ हर्ट हुआ हो, मैं उसके लिए माफी चाहूंगा। मैं ये वीडियो बना रहा हूं ताकि जो किसी का टूटा हुआ जो दिल है ना वो जुड़ जाए, किसी माँ बाप की आंखों में जो आंसू है ना वो किसी तरीके से खुशी में कन्वर्ट हो जाए। एक बच्चा जो डीमोरलाइज हो चुका है, एक बच्चा जिसको कोई रास्ता नहीं नजर आ रहा, वो अपनी मंजिल तक पहुंच जाए। मेरी कोशिश है भाइयों, अगर तुम्हें ये अच्छा लगा जरूर मेरा ये वीडियो का लिंक किसी ऐसे स्टूडेंट तक पहुंचा देना जो परेशान है। धन्यवाद।